हेलो फ्रंस क्यासे है अब सब लोग आज इस ठोप सब लोग अच्छे होंगे एंट लॉक्डाउन में अब लोग टाइम स्पैन कैसे कर रहे हो कमेंट के थू बताना मझे तो आज का जो टॉपिक है वो टाइडिल देखके आपको समझ में नहीं आया होगा पीकिस ए अज मैं मैं डीजीन या फिर कोई भी रिबोड के बारें बात नहीं करूंगी आज मैं जनरली इस रिके बारें बात करूंगी जो कि बहुत ही इंपॉर्टन्ट है आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि मूँद पोस मान लिजे मूं के अंदर किसी का तूथ निकाल लिया तो उसके बाद हम लोग क्या क्या प्रिकॉर्शन ले सकते हैं, वो जानना बहुत ही जरूरी है समसब के लिए, वही चार पाच पॉइंट में बताऊंगी, वोचिंग यह सर्जुरी का इनिशियल स्टेट है, पहले हम लोग को मुँखे अंदर बताया जाता है कि क्या क्या करना चाहिए, सर्जुरी करने के टाइम, वोचिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जानना और नॉर्मल परसन के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है जानना, सो विदाउट एनी बुदर दिल, एंटो इंटो इस वीडियो ना और उसके बाद हम लोग को जनेरले पूरा मुँ अनेस्टेशिया नहीं दिया जाता है पेशेंट का सुच्वेशन देखके अनेस्टेशिया जाता है मुँ के अंदर अगर इनकेस हमारा ब्लीडिंग एक बोल को आगर लूग हम एक बोल कोटन रखना है उसके बाद अगर आपको फो ब्लीडिंग नहीं रुगा उसके अगर नहीं नहीं दूग जगर से तो अप थंडा पानी पी सकते हो अधर्वाइस 24 hours, पोस्ट सर्जुरी के बाद, आपको 24 hours ठंडा खाना है, थोड़ा smooth चीज़ खाना है, पुरा hard चीज, hot चीज नहीं खाना है, और गरम चीज़ नहीं खाना है, और 24 hours के बाद, आप गरम चीज़ खा सकते हो, और नेक्स मेरा पॉइंट है, उसमें, आप अपन तंग से, जीब से, तंग से, या फिर फिंगर से, तुछ नहीं करोगे, तो अगर आपको आपको तच करोगे, तो ब्लीडिंग फिर स्चुरू हो जाएगा, और रिकवरी करने में पहुत टाइम लग चाएगा, तो थर्ड, सगेंड पॉइंट हो गया, अभी नेक्स आता है तो उसके बात है तो फोट पॉइंट, फोट पॉइंट में हो क्या करेंगे, अपको प्रश वहाँ पर चाहँ पर प्रश नहीं लगाना है, नहीं तो फिर से वह फिर से स्टाट हो जाएगा ब्लीडिंग, उसके पात, जैसे कि दॉक्तर ने जैसे प्रिस्प्राइब किया अ और जो जो मेडिसिन दिया है वो आपको लेना है ताकि वो सुपने के लिए एजी हो जाए, रिकवरी करने के लिए एजी हो जाए, हमारे अंदर मुझे जो अंदर वो हमेशा एनिटाब 24-27 आवर सलाइवरी ग्लैंट होता है और सलाइवरी अनि टाइम सिक्रेट करता है, त तो मैंने ये वीडियो करने के कोशिछ किया, जड़ आज का एक स्पॉंसर वीडियो है, तो इस वीडियो में बताना चाहते हैं, मामा अर्ट का नेम्स है, और वो पॉलिथीन रिसाइकल करके वो प्रड़क्स बनाते हैं, मैंने यूस के परसनली बहुत ही अच्छा रिजर् तो मुझे बेसिकली अच्छा लगा, में 15 दैंसे रियो, तो अचली मैं हमारे घर के सामने एक बेडी है, उसको मैं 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 रेक्ष़ क्या तो उसको भी डिजर्ट अच्छा मिला, तो इसको भी बिंगा तो इसको बही अच्छा मिला, तो तो आप मैंसे कोई भी लेना चाहत of course. Good bye.